Kanpur हिंसा से जुड़ी खबर है, हयात समेत साथियों की पुलिस कस्टडी रिमांड पर फैसला होगा आज। Kanpur में हिंसा भड़काने का मुख्य आरोपी है हयात जफर हाशमी। हयात के साथियों पर भी पुलिस अपना शिकंजा कस रही है। हयात की पुलिस कस्टडी रिमांड पर आज कोर्ट अपना फैसला सुनाएगा। बड़ी खबर इस वक्त ही आपको बता रहे हैं, हयात समेत तीन आरोपियों को लेकर आज कोर्ट अपना फैसला सुनाएगा।
दहशत में दंगाई, कमर तोड़ कार्रवाई। कार्रवाई नंबर एक, Kanpur के बेकनगंज इलाके में हुई हिंसा के मामले में कार्रवाई जारी है। Kanpur को सुलगाने की साजिश रचने वालों की तलाश में पुलिस ने Kanpur शहर के साथ साथ फतेहपुर और उन्नाव में भी छापेमारी। ए टी एस के साथ Kanpur पुलिस भी कार्रवाई में शामिल है। आपको बता दें कि अब तक तिरपन से ज्यादा आरोपियों की गिरफ्तारी भी हो चुकी है। कार्रवाई नंबर दो, हिंसा वाली जगह पर क्राइम सीन रिक्रिएशन के लिए पहुंची एस I T की टीम को साजिश के कई सबूत मिले। मौके से पत्थर और पेट्रोल की खाली बोतलों को एस I T ने अपने कब्जे में ले लिया।
जिस तरह से जुमे की नमाज के बाद Kanpur में उपद्रव हुआ था, उसके बाद से अब जो क्राइम टीम है वो मौके पर पहुंची हुई है। लगातार तमाम जो जांच है वो चल रही है।
हर एंगल से जो भी एविडेंस है सब कलेक्ट कर रहे हैं और उसके बाद अग्रिम कार्रवाई की जाएगी।
कार्रवाई नंबर तीन, नाबालिग पत्थरबाजों की तस्वीरें सामने आने के बाद राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग एक्शन मोड में आ गया है। आयोग ने इस मामले में Kanpur के पुलिस कमिश्नर से रिपोर्ट तलब की है। साथ ही पत्थरबाजी में नाबालिगों का इस्तेमाल करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की सिफारिश की है। कार्रवाई नंबर चार, Kanpur के बेकनगंज इलाके में हुई हिंसा के मामले में जैसे जैसे जांच आगे बढ़ रही है, वैसे वैसे रोज नए खुलासे भी हो रहे हैं। अब इस मामले में एक व्हाट्सएप ग्रुप का खुलासा हुआ है, जिसमें हिंदुओं की दुकानों से सामान न खरीदने की पोस्ट डाली जाती थी। साथ ही इस ग्रुप में हिंदुओं का बहिष्कार करने की भी पोस्टें डाले जाने का खुलासा हुआ है। हैरान करने वाली बात यह है कि यह ग्रुप टीम निजाम कुरैशी नाम से था और समाजवादी पार्टी के दो विधायक अमिताभ वाजपेयी और इरफान सोलंकी इस ग्रुप के एडमिन थे। उधर जैसे ही Zee उत्तरप्रदेश-उत्तराखंड ने इस खबर को प्रमुखता से दिखाया, वैसे ही एस पी विधायक अमिताभ वाजपेयी और सपा महानगर अध्यक्ष डॉक्टर इमरान ने ग्रुप से खुद को अलग कर लिया।
और खुद आप भी आप भी मैं कह सकता हूं कि आप भी कैमरे में बता दीजिए, अगर नहीं तो सौ पचास ग्रुप आपके पास भी होंगे कि उनमें से सिर्फ दो चार या दस ग्रुप ऐसे होंगे जिनको आप खोलते होंगे, बाकी ग्रुप तो आपको मालूम भी नहीं है। देखिए, मुझे नहीं मालूम है कि किस ग्रुप में किस कौन सी बात चल रही है।
Kanpur हिंसा का कनेक्शन विदेशी फंडिंग से भी जुड़ा रहा है। दरअसल जफर हाशमी और उसके एसोसिएशन को विदेशी फंडिंग की आशंका जाहिर की जा रही है। सूत्रों से जो जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक साल दो हज़ार उन्नीस में बाबूपुरवा इलाके के निजी बैंक में एक खाता खोला गया, जिसका अकाउंट नंबर पांच शून्य शून्य एक चार सात एक सात आठ तीन आठ था। तीन जुलाई दो हज़ार उन्नीस को इस खाते में तीन करोड़ चौवन लाख रुपए जमा किए गए। सितंबर दो हज़ार इक्कीस को अट्ठानवे लाख रुपए एक मुश्त निकाल लिए गए। फिलहाल इस खाते में एक करोड़ सत्ताईस लाख रुपए बाकी है। इसके अलावा दो और खातों की जानकारी जांच एजेंसियों को मिली है। इन खातों में सैंतालीस करोड़ अड़सठ लाख रुपए का लेन देन हुआ है। फिलहाल इन दोनों खातों में ग्यारह लाख रुपए ही बचे हैं। कार्रवाई नंबर छह, Kanpur में प्रशासन अवैध इमारतों पर बुलडोजर चलाने की तैयारी में है। पुलिस कमिश्नर ने के डी ए वी सी को एक सूची भेजी है, जिसमें सौ से ज्यादा इमारतों की जानकारी मांगी गई है। इसके साथ ही नक्शे के साथ ही वैध या अवैध होने की भी जानकारी मांगी गई है।
Kanpur में हुई उपद्रव की घटना के बाद अब जिला प्रशासन उन आ, मकानों को चिन्हित कर रहा है जो मकान अवैध हैं। हम इस वक्त नई सड़क पर मौजूद हैं और यहाँ पर करीब सौ मकान ऐसे हैं जिनकी लिस्ट पुलिस कमिश्नर की तरफ से Kanpur विकास प्राधिकरणों को सौंपी गई है।
कमर तोड़ कार्रवाई का सिलसिला रुकने वाला नहीं है। एक बात तो साफ है कि जिस तरह से साजिश की कड़ियां टूट रही हैं, ठीक वैसे ही दंगाई भी तोड़े जाएंगे और ऐसा एक्शन होगा कि बबाली पानी मांगते नजर आएंगे। Bureau report, Zee Media.